तो कोई किसी भी एक बैच में तो बाकी बैचेस की क्लासेस को फ्री मिलेगी। लेकिन वो एक्चुअली CSIR-NET का हमने बैच स्टार्ट किया ना, तो मंडे से, क्योंकि जो GATE का पूरा सिलेबस है वो CSIR-NET वालों के साथ कॉमन है, मतलब जो GATE का पूरा सिलेबस है वो CSIR-NET mathematical science में है, वहाँ कुछ एक्स्ट्रा भी है। तो हमने भी NET का एक बैच स्टार्ट किया था ना अभी एक तारीख से, एक अगस्त से स्टार्ट किया हमने, तो उन बच्चों को हमने इसमें ऐड कर दिया क्योंकि उनको पूरा GATE का सिलेबस कराएँगे।
हाँ हाँ।
तो मंडे से आपके साथ वो भी लाइव क्लास ज्वाइन करेंगे। तो मंडे से जो होगा दोनों NET और GATE का बैच हमने कंबाइन कर दिया है, उधर एकलव्या वन एकलव्या टू मर्ज हो जाएगा, तो उसकी क्लास सिक्स टू नाइन होगी, आप लोगों की क्लास नाइन टू इलेवन हो जाएगी। अब तो अभी नाइन थर्टी टू स्टार्ट कर रहा हूँ, तो मंडे से आपकी बैच का टाइम होगा नाइन टू इलेवन, और जो एकलव्या वन टू दोनों को मर्ज करके एक ही बैच बना दिया है हमने, तो वो उसका हो जाएगा नौ सिक्स सिक्स टू नाइन और आपका होगा नाइन टू इलेवन। तो नाइन टू इलेवन में जो GATE और NET का बैच है उसको हमने मर्ज कर दिया है। तो GATE वालों NET वालों को पहले पूरा हम GATE का सिलेबस पढ़ाएँगे, उसके बाद NET में कुछ एक्स्ट्रा सिलेबस भी है। तो मतलब हमारे ऐसा ऑप्शन है ना कि जैसे कोई किसी भी बैच में बाकी बहुत बैच का ऑप्शन देते हैं हम, जैसे कोई अर्जुना में है तो उसको हाँ
सर अब हम NET के पीवाईक्यूज भी करेंगे अपने बैच में।
कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप हम हम भी कुछ कराएँगे, पहले GATE में कराऊँगा, NET का बैच अलग होगा। तो अभी NET वालों को पूरा GATE का कंटेंट वो करना है, डाइजेस्ट करना है, उसके बाद NET का हम अलग से देखेंगे। तो बेली अभी GATE पे फोकस करेंगे, इस बैच में GATE पे ही फोकस करेंगे। जब GATE का कंटेंट कंप्लीट हो जाएगा फिर हम आएँगे NET पे अलग से। तो आप लोगों को NET का क्लास करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, GATE वालों को सिर्फ GATE की जरूरत है। अगर करना चाहे तो मुझे कोई दिक्कत नहीं, मतलब कोई एक बैच में है उसको बाकी बैच से क्लासेस करनी तो मुझे कोई लॉस नहीं है इसमें। अगर कोई बच्चा JAM ज्वाइन किया है तो GATE NET का भी कंटेंट देख सकता है, लेकिन उसको नुकसान ही करेगा, GATE NET की तैयारी करेगा तो JAM में रिजल्ट खराब होगा। NET वाले बच्चे हैं, मतलब JAM का सिलेबस सबसेट है GATE के सिलेबस का, सबसेट है NET के सिलेबस का। NET का सिलेबस बहुत वास्ट है, बहुत ज़्यादा है, JAM का सिलेबस कम है। JAM में जो है वो सब GATE में है, GATE में बहुत चीज़ एक्स्ट्रा भी है, लाइक जैसे ये मैथ्स पोर्शन तो ऑलमोस्ट सेम है, एक्स्ट्रा ये सब है, जैसे रिग्रेशन एनालिसिस JAM में नहीं है, GATE में है, मल्टीवेरिएट GATE में है, JAM में नहीं है, नॉन पैरामेट्रिक GATE में है, JAM में नहीं है, ये है JAM में भी, ये भी JAM में है, स्टोकास्टिक प्रोसेस GATE में है, JAM में नहीं है। तो JAM का पूरा सिलेबस GATE में है, GATE में कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा है, जैसे यूनिफॉर्म कॉन्टिन्यूटी GATE में है, JAM में नहीं है। तो इस तरह कुछ टॉपिक्स हैं, जैसे डायरेक्शनल डेरिवेटिव GATE में है, JAM में नहीं है। तो GATE में कुछ टॉपिक एक्स्ट्रा है, तो JAM वालों को पूरा, GATE वालों को पूरा JAM तो करना ही है। तो पिछले साल मैंने JAM GATE का एक ही बैच पढ़ाए थे, पहले JAM का पूरा सिलेबस करा दिया था, फिर उसके बाद मैंने GATE वालों का अलग से बैच लॉन्च करके फिर GATE का एक्स्ट्रा सिलेबस कराए थे। इस बार मैंने JAM का दो बैच अलग चला रहा हूँ, एकलव्या वन एकलव्या टू, जो कि मंडे से मर्ज हो जाएगा तो एक ही बैच हो जाएगा वो। और अभी NET और GATE का जो बैच मैंने NET का बैच एक अगस्त से लॉन्च किया है, तो वो NET और GATE का बैच अभी मर्ज हो जाएगा। तो GATE का जब पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि NET का टारगेट हमने दिया है जून 2025 तक पढ़ाएँगे NET वालों को, तो आप लोगों का सिलेबस अभी अक्टूबर नवंबर से पहले, सितंबर अक्टूबर नवंबर तक जाएगा, क्योंकि ज़्यादा सिलेबस है ना इसमें, अगस्त सितंबर तक JAM वालों का हो जाना चाहिए, सितंबर अक्टूबर, तो आपका थोड़ा आगे जाएगा, अक्टूबर नवंबर तक जाएगा। सो उसमें हम लोग तो एक बार जब NET का GATE का सिलेबस पूरा कवर हो जाएगा तो NET वालों को क्लास सिर्फ NET में होगी, तो NET वालों को सिर्फ NET का एक्सेस मिलेगा, GATE वालों को भी NET में अलाउड नहीं होगा, या मैं चाहूँगा नहीं करे, क्योंकि जो पर्टिकुलर जॉब ओरिएंटेड लोग हैं तो GATE में फोकस करे। जिनको करना है GATE वाले लोग NET की क्लास करना चाहते हैं, मुझे कोई नुकसान नहीं है, NET वाले GATE की क्लास करना चाहते हैं, कोई नुकसान नहीं है ना। तो कोई किसी भी एक बैच में, जैसे NET बैच का नाम हमने प्रयास रखा हुआ है, तो जैसे एकलव्य JAM का बैच है, अर्जुना GATE का बैच है, प्रयास हमारा NET का बैच है, तो कोई किसी भी एक बैच में तो बाकी बैचेस की क्लासेस को फ्री मिलेगी। लेकिन मैं ये चाहूँगा कि आप अपने बैच पे ही फोकस करो, क्योंकि ऐसा नहीं है सब कुछ बटोरने के चक्कर में कुछ ना मिले, वो है। तो आपको ध्यान रखना कि आपका एक टारगेट फिक्स होना चाहिए कि आप किस एग्जाम पे फोकस कर रहे हो, उस पर फुल फोकस तैयारी करो, ये चीज़ें हैं। बाकी प्रैक्टिस के लिए जितने क्वेश्चन JAM GATE NET के क्वेश्चन प्रैक्टिस किए जा सकते हैं, तो जो NET एस्पिरेंट है उसको JAM GATE दोनों के पीवाईक्यू कर लेंगे तो उनका बेस स्ट्रांग हो जाएगा, है ना, क्योंकि GATE is a difficult exam then sorry NET सबसे डिफिकल्ट है, GATE उससे आसान है, JAM उससे आसान है, लेवल के हिसाब से भी। सो JAM बीएससी लेवल का एग्जाम है, GATE is MSc level exam और बीटेक लेवल एग्जाम, और NET है एमएससी लेवल एग्जाम ही है वो तो, तो वैसा है, ठीक है ना। तो समझ आ गया आप जो पूछना चाह रहे हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं।
सर अ, वो दिसंबर में NET होगा ना?
इफ यू वांट, अगर सब लोग चाहते हैं तो हम लोग मंडे से ये पार्ट स्टार्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
यस सर, यही मतलब लीनियर अलजेब्रा ही सही रहेगा।
और ये NET में भी है, NET में तो मैथ्स पोर्शन यही, NET में जो चार यूनिट होते हैं, यूनिट वन टू थ्री फोर, तो NET का यूनिट वन यही दोनों मिला के NET का यूनिट वन है। So this is unit one of the NET CSIR-NET syllabus, दोनों मिला के यूनिट वन है। और यूनिट फोर जो है यहाँ से स्टार्ट होके ये पूरा यूनिट फोर है, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा भी है वहाँ पे, सो वो हम लोग अलग से कराएंगे NET वालों को। तो ये हमारा प्लान है अभी इस बार का। तो JAM का बैच अलग है दोनों, और GATE का हम लोग अर्जुना और अभी मर्ज कर दिया प्रयास को, फिर जब एक बार GATE का सिलेबस खत्म हो जाएगा तो NET वालों को अलग से जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स हैं वो करवाएंगे, ठीक है। तो मंडे से हम लोग आपके बैच में ये स्टार्ट कर लेंगे।
सर अ, दिसंबर में CSIR-NET होगा ना अगेन?
आ, हाँ दिसंबर में होगा ना, दिसंबर में भी होगा, जून में भी होगा अगले बार, हाँ छः छः महीने पे होते हैं।
दिसंबर। ओके ओके सर,
और मे बी हाँ
CSIR-NET का फॉर्म निकाला है, GATE का तो निकाला है फॉर्म।
हाँ GATE का पहले आ जाता है, अभी आ, आ गया है सेप्ट, अगस्त सितंबर, अब आ जाएगा ना, इसी महीने आ जाएगा, है ना।
हाँ
अभी अगस्त चल रहा है, अगस्त सितंबर अगले महीने में आएगा, सितंबर में शायद।
हाँ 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 मैं सी CSIR-NET, CSIR-NET sir.
NET अभी नहीं आता, तो वो भी अगले महीने में सितंबर अक्टूबर में आएगा, अक्टूबर में अराउंड आएगा, अक्टूबर, हाँ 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 हाँ, तो वो आप चेक करते रहेंगे तो उससे हो जाएगा।
Okay okay, thank you sir.
जो GATE की बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनसे NET की तैयारी भी आपकी हो रही है, मैं ये बोल रहा हूँ। जो GATE का पूरा सिलेबस है अराउंड, वहां पे आप देखोगे यूनिट वन और फोर में तो अराउंड वो अस्सी टू नाइन्टी परसेंट सिलेबस कवर करता है, दस बीस परसेंट एक्स्ट्रा है NET में यूनिट वन यूनिट फोर, क्योंकि स्टैट्स वाले जो बच्चे उनसे यही एक्सपेक्ट किया जाता है कि वन फोर तो करे, बाकी भी कर सकते हैं, है ना। चार यूनिट में डिवाइडेड है सिलेबस। सो ये चीज़ है। तो GATE का पूरा सिलेबस, जैसे JAM का फुल सिलेबस GATE में अराउंड सिक्सटी फाइव परसेंट है, sixty five to seventy percent है, पंद्रह मार्क्स एप्टीट्यूड है, तो ये मिला के एट्टी परसेंट हो जाता है, बीस परसेंट एक्स्ट्रा है GATE में। मतलब JAM फुल सिलेबस GATE में सिक्सटी फाइव परसेंट कंट्रीब्यूशन है, GATE में फिफ्टीन मार्क्स एप्टीट्यूड है तो मिलके एट्टी हो गया, और ट्वेंटी मार्क्स एक्स्ट्रा सिलेबस है दैन JAM. GATE का फुल सिलेबस NET का अराउंड एट्टी नाइन्टी परसेंट सिलेबस कवर करता है यूनिट वन फोर का, ठीक है, जो स्टैटिस्टिक बैकग्राउंड के लोग हैं। तो बाकी दस परसेंट अलग से दस बीस परसेंट मुझे कराना पड़ेगा। सो ये
NET के लिए फिर से आप कैलकुलस पढ़ाएँगे ये सब?
किसमें?
NET के लिए फिर से आप कैलकुलस पढ़ाएँगे?
हाँ हाँ बिल्कुल फिर से बढ़ाएँगे अगर बच्चे कहेंगे उधर रिकॉर्डिंग, क्योंकि एक्सेस तो है ही उनको, क्योंकि हमने किसी भी एक बैच वालों को बाकी बैच के रिकॉर्डिंग का एक्सेस है तो वो तो देख ही सकते हैं, लेकिन हम लोग दोबारा वहाँ कराएँगे, हम्म, क्योंकि वहाँ जो एक्स्ट्रा होगा उसको दोबारा कराएँगे। तो मंडे से मैं यही स्टार्ट करता हूँ, तो इससे ये फायदा होगा आपका मैच
तो वहाँ सर वेक्टर वेक्टर भी करवाएँगे NET वाले में, वेक्टर भी कभी कर, करवाएँगे क्या?
नहीं, जब यहाँ करवा दिए तो दोबारा नहीं कराएँगे, या देखेंगे बच्चों के हिसाब से।
नहीं वेक्टर सर, वेक्टर कैलकुलस।
अरे भाई वेक्टर कैलकुलस इसमें, वेक्टर कैलकुलस उसमें है नहीं NET में, तो उसके कराने की जरूरत नहीं है। NET में भी नहीं है, JAM में भी नहीं है, GATE में भी नहीं है, वेक्टर कैलकुलस कहीं नहीं है ना, JAM GATE NET किसी में, JAM स्टैट्स GATE स्टैट्स और NET का जो MATHEMATICS वहाँ भी नहीं है, वेक्टर कैलकुलस नहीं है, ठीक है।
वेक्टर स्पेस है सर।
हाँ वेक्टर स्पेस यहाँ पे, यहाँ भी है वो तो देखिए वेक्टर स्पेस तो इसमें भी होगा, सब स्पेस यही तो है वेक्टर स्पेस, वेक्टर कैलकुलस अलग हो गया, वेक्टर स्पेस यही तो है, सब स्पेसेस, तो वेक्टर स्पेस ही तो है ये, ठीक है। Row space, column space, this is a vector space, यही sub space is a vector space, sub space vector space का सबसेट है, है ना।
सर वहाँ ओडी पीडी सब रहता है NET में।
कहाँ पे?
NET में।
हाँ तो NET में आपको NET के सिलेबस को समझना पड़ेगा, वही तो मैं समझा रहा था अभी कि NET का सिलेबस चार, चार यूनिट में डिवाइडेड है। यूनिट वन में रियल एनालिसिस जो कैलकुलस यहाँ पे है, और लीनियर अलजेब्रा जिसको इसने मैट्रिक्स थ्योरी लिखा है, ये लीनियर अलजेब्रा है, ये वाला रियल एनालिसिस है जिसको यहाँ कैलकुलस लिखा है, तो ये यूनिट वन है। यूनिट टू में वहाँ आता है group theory, group theory, complex analysis, तो ये है यूनिट टू, जो हमारा उससे कोई रिलेशन नहीं, मैं पढ़ाऊँगा भी नहीं, कोई और फैकल्टी अगर मैं हायर करता हूँ तो पढ़ाएँगे, वरना हमने उसका प्रॉमिस भी नहीं किया लोगों को।
complex analysis.
तीसरा यूनिट है ओडी पीडी इंटीग्रल इक्वेशन, ये है जो कि मैं नहीं पढ़ाऊँगा, अगर कोई फैकल्टी हायर करूँगा पढ़ाएँगे, वरना उसका हमने प्रॉमिस नहीं किया है। फोर्थ जो यूनिट है वो STATISTICS पोर्शन है, तो यही है कि यहाँ से स्टार्ट करके जो यूनिट फोर है, तो ये प्रोबेबिलिटी से लेके ये पूरा है अराउंड ये, तो ये अराउंड एट्टी परसेंट वहाँ पे है, तो बीस परसेंट एक्स्ट्रा वहाँ टॉपिक है, सो वो हम अलग से कराएँगे। तो हमने जो NET का बैच स्टार्ट किया है ये बोल के स्टार्ट किया है कि यूनिट वन कराएँगे जिसमें रियल और लीनियर है, जो कि यहाँ कैलकुलस मैट्रिक्स थ्योरी है, और जो यूनिट फोर है STATISTICS पोर्शन, वहाँ STATISTICS एंड ऑपरेशन रिसर्च है, तो वो यही है जो एक्स्ट्रा आपका STATISTICS पोर्शन है। बाकी हमने कहा कि हाँ पॉसिबल होगा तो हम यूनिट टू थ्री भी करवा देंगे, है ना, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम तो है नहीं कि मैं क्लास ले सकूँ, ऑलरेडी मेरा कल शेड्यूल काफ़ी बिजी है। सो बट यूनिट टू थ्री हम देखेंगे, अगर बच्चे बोलेंगे, अगर इंटरेस्टेड होंगे, क्योंकि मैं स्टैट्स वालों को ऐसे भी ओडीपीडी में थोड़ा, अ, मुश्किल आएगी, लेकिन करना चाहे तो मुश्किल कुछ नहीं है, है ना, तो वो है, वो तो हम अलग बात है। तो मेनली CSIR-NET में हम लोग यूनिट वन यूनिट फोर करा रहे हैं, जिसका फीस हमने टेन थाउजेंड लिया है, जो GATE, GATE JAM NET मेरा तीनों का फीस टेन थाउजेंड है, है ना, तो ये है। <clears throat> बाकी एक बैच में कोई बच्चा है तो बाकी बच-, बैच का भी रिकॉर्डिंग मिलेगा, लाइव कर सकता है, तो उसमें मुझे कोई लॉस नहीं है, ठीक है ना। लेकिन ये है कि आप अपने बैच में फोकस करो, बेटर है।
ठीक है जी, तो स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग, तो ठीक है, अभी मंडे से यही कर लेंगे, तो इससे फायदा ये होगा पूरा मैथ्स पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, चलिए बाकी जो लोग जिनका बैकअप चल रहा है तो वो आप पहले ये वाला पार्ट कंप्लीट, क्योंकि यूनिवेरिएट केस था, ये सिंगल रैंडम वेरिएबल है और ये डबल रैंडम वेरिएबल आएगा, तो सिंगल वाले में दिक्कत होगा तो डबल में यहाँ दो रैंडम वेरिएबल तीन इस तरह से आएंगे, तो डबल इंटीग्रेशन ट्रिपल इंटीग्रेशन इसमें आएगा एक्सपेक्टेशन निकालने में।
यस सर।
जैसे वहाँ पे एक्सपेक्टेशन निकालने में सिंगल इंटीग्रेशन आता है E X integration X F X, तो यहाँ डबल इंटीग्रेशन आएगा एक्स वन एक्स टू का फंक्शन और फिर F X one X F X two, मतलब दो वेरिएबल के फंक्शन आएंगे, एफ एक्स वन एक्स दो वेरिएबल के फंक्शन होंगे, तो वहाँ डबल इंटीग्रेशन होगा। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिलेबस तो पूरा मुझे कराना ही है हंड्रेड परसेंट, GATE का हंड्रेड परसेंट सिलेबस कराएंगे आपको हम, JAM का भी करा रहे हैं, GATE का भी, NET का भी हम हंड्रेड परसेंट कराएंगे, लेकिन यूनिट वन यूनिट फोर तो हंड्रेड परसेंट कराएंगे, टू थ्री का हम देखेंगे कि अगर पॉसिबिलिटी हुई, टाइम रहा, कोई फैकल्टी ले पाए तो हम करवाएंगे, ये है। अगर बच्चे इंटरेस्टेड हुए तो करवा देंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, हम लोग स्टार्ट करते हैं आगे। तो कल हम डबल इंटीग्रेशन कर रहे थे, थोड़ा उसी को कंटिन्यू करते हैं, फिर थर्ड इंटीग्रेशन।